नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके घर में एक सिलाई मशीन है और उसके अंदर आपको धागा डालना है तो आप धागा किस तरीके से उस सिलाई मशीन के अंदर डाल सकते हैं। तो ज़्यादा लेट ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, सिलाई मशीन में आपकी रील लगती है। इस रील को आप कहाँ लगाएंगे? यहाँ पर पिन्स दिए हुए हैं। एक पिन यहाँ है, एक पिन यहाँ पर है और एक पिन देखिए यहाँ पर भी अवेलेबल है। हो सकता है कई मशीनों में दो ही पिन होते हैं, लेकिन यहाँ इस मशीन में जो मेरे पास है इसमें तीन पिन दिए हुए हैं। तो जो भी सबसे लास्ट पिन है दोस्तों, मैं वहाँ पर आपको इसको लग, लगा के बताऊंगा कि किस तरीके से आपको machine me dhaga डालना होता है। तो रील को देखिए मैंने इसके अंदर खड़ा कर दिया है। इस पिन के अंदर हमें फंसा देना है रील को। जब रील इसके अंदर फंस जाएगी तो मैं उसका धागा खींचते हुए बाहर निकालूंगा और इसको ऊपर की तरफ ले जाना है हमको। मैं ऊपर लेके गया, एक पिन के मैंने दोस्तों धागा ऊपर से निकाला है, पीछे की तरफ से धागा पीछे की तरफ देखिए पीछे की तरफ है, और इस पिन के मैंने इस धागे को आगे की तरफ से निकाला है, जिससे कि इसमें कोई भी लूजनेस नहीं होनी चाहिए। उसके बाद इसके जो फ्रंट की तरफ मैं लेके आऊँगा। आप फ्रंट की तरफ अगर इसकी डिज़ाइन देखते हैं दोस्तों, तो ये फ्रंट में क्या है देखिए, यहाँ पर दो अलग अलग होल अवेलेबल हैं। यहाँ पर इन दोनों होल के अंदर हम धागे को फंसा सकते हैं। तो हमको ध्यान रखना है कि हमको बैक साइड वाले जो होल है इसी के अंदर धागा को फंसाना है। तो धागे को हमने वहाँ फंसा दिया। इसके बाद ये धागा यहाँ से नीचे की ओर जाएगा और यहाँ पर ये स्प्रिंग वाला जो आपका मैकेनिज्म दिया हुआ है, यहाँ पर इस धागे को हमें ले जाना है। यहाँ पर दो प्लेट दी होती हैं, हमें इन दोनों प्लेट के बीच में से दोस्तों इस अपने धागे को निकालना है। देखिए इस दोनों प्लेट के बीच का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप इन दोनों के प्लेट के बीच में से धागे को नहीं निकालेंगे तो आपका धागा टूट सकता है, बार बार मशीन के अंदर फंसेगा, जाम होगा। तो इस धागे को अब मैं आगे की तरफ बढ़ाता हूँ और इस धागे को ऊपर से जब हमने देख दोस्तों निकाला, उसके बाद इन दोनों प्लेटों के बीच में से देखिए इस तरीके से दोनों प्लेटों के बीच में से ले जाना है और अच्छे से इसको खींचते हुए हमें इस जो आपकी ये ये देख रही है आपको ये रॉड जैसा दिख रहा है जो एल शेप में बना हुआ है, इस एल शेप के ऊपर से आपको होके हुए निकालना है इसको। तो मैंने धागे को दो इसमें से दोनों में से निकाला है और देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब आपको थोड़ा अच्छा क्लियर नज़र आएगा इस वाले एंगल से। क्या किया है मैंने आपको एक बार मैं बताता हूँ दोबारा से। यहाँ से ऊपर से देखिए धागा मेरा आ रहा है और ये धागा इधर से मैंने घुमाते हुए इन इस प्लेट के अंदर से घुमाते हुए ये प्लेट के अंदर से घुमाया है मैंने और इसको ऊपर की तरफ से मैंने इसको निकाला है।
तो ये अब ऊपर आ चुका है। अब इसको मैं इसको खींचूंगा यहाँ से, और इसके बाद जो हमारा ये लीवर है, जो ये लीवर यहाँ पे दोस्तों ये अप डाउन करता है, जैसे हमारी मशीन चलती है, इसके होल में से निकालना है। तो ये होल देख सकते हैं, जब भी मैं मशीन को चलाऊंगा तो ये हमारा ये हमारा मशीन के अंदर जो लीवर रहता है, देखिए ये अप डाउन करता है। जैसे ही मशीन को मैं मूव कर रहा हूँ तो ये लीवर अप डाउन हो रहा है। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से इसको धागे को निकाला है और इन दोनों प्लेट के बीच में से होते हुए इस रॉड के अंदर से इस धागे को मैं ऊपर की ओर लेकर आया हूँ। अब इस लीवर के अंदर मैंने जो होल था इसके अंदर इसको फंसा दिया था। और अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ फ्रंट में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एक आपकी रॉड लगी हुई है, लेकिन वो यू शेप में है, यू शेप में रॉड लगी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस यू शेप के अंदर से आपको अपने धागे को निकालना है। तो इसके लिए आपको धागे को अंदर सुई की तरह नहीं डालना है, ये एक तरीके से एक तरफ कटा हुआ होता है। तो आप क्या करेंगे, इसको एक तरफ में इस तरीके से फंसाएंगे और अगर आप इसको खींचेंगे पीछे की तरफ तो क्या होगा, ये आपका देखिए डल गया। यहाँ पे ही आपका धागा इसके अंदर अपने आप डल जाएगा। तो आपको अंदर से ऊपर से डालने की जरूरत नहीं, साइड से अगर आपको इसको फंसाते हुए ऐसे जाएंगे तो ये अंदर अपने आप इंसर्ट हो जाएगा। तो अंदर चला गया। तो अब आपका मैकेनिज्म देखिए यहाँ तक पूरा हो चुका है। धागा ऊपर से आया, प्लेट की तरफ से घूमा, रॉड के अंदर की तरफ से इस आपके लीवर में गया, इसमें जो होल था हमने उसमें डाल दिया। अब वहाँ से होता हुआ ये आपके इस you type वाले पिन में चला गया है। अब नेक्स्ट स्टेप है, आप डायरेक्ट इसको जो धागे का आप जो टिप है दोस्तों, इस टिप को आपको डालना है आपने सुई के छेद के अंदर से। तो अब यहाँ पर धागा मेरा नीचे आ चुका है। अब हमें इस सुई के अंदर आपने धागे को डालना है। तो इसके लिए हमारे पास देखिए एक टूल होता है ये सुई में धागा डालने का। इसको मैंने इसके सुई के छेद के अंदर से डाल दिया है और इस छेद की रॉड के अंदर से मैं अपने धागे को निकालूंगा। तो क्या होगा, ये आसानी से हमारी सुई के अंदर चला जाएगा। तो ये हमने इसके जो पतले पतले पिन थे उसके अंदर से हमने अपनी रॉड को, धागे को निकाल दिया। तो अब ये इसको हम पीछे खींचेंगे तो देखिए धागा पड़ गया है हमारी सुई के अंदर। और इसके बाद एक इम्पोर्टेंट स्टेप है, इस धागे को आप इन दोनों, ये जो आपका दोनों का फुट रेस्ट लगा हुआ है, फुट रेस्ट में देखिए आप होल है यहाँ पे, एक बीच में स्लॉट कटा हुआ है, इसके अंदर से होते हुए पीछे की ओर निकाल देंगे। तो ये आपका धागा पड़ गया है पूरा मशीन के अंदर। तो इसी तरीके का इस्तेमाल करते हुए आप हमेशा धागे को डालिए तो आपका धागा कहीं फंसेगा नहीं, टूटेगा नहीं। तो दोस्तों धन्यवाद बहुत बहुत हमारी वीडियो को देखने के लिए। ऐसी जानकारी भरी वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए।